नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. इस देश में हर चीज की रेट तय है, लेकिन एक चीज की रेट अभी तक तय नहीं थी, उसकी भी तय हो गई है, भाषण सुनने का रेट। जी हां, भाषण सुनने का रेट, और रेट सुन लेंगे तो दिमाग चकरा जाएगा। पांच लाख रुपए। जी हां, पांच लाख रुपए। लेकिन इसमें एक छोटी सी शर्त है कि भाषण होगा देश के गृह मंत्री अमित शाह का, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे का और डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस का। लेकिन केवल भाषण सुनने से भी काम नहीं चलेगा, भाषण सुनते हुए जान देनी पड़ेगी, मरना होगा, वो भी ऐसे वैसे नहीं, तड़प तड़प कर, प्यास से छटपटाते हुए। क्या हुआ, भाषण सुनने का इरादा बदल दिया? जरा इस खबर को अंत तक देखिए और समझिए कि राजनीति ने कैसे हमें एक ज़ॉम्बी में बदल डाला है। इस चमचमाती हुई राजनीति में आपकी जिंदगी भी एक मजाक है और मौत भी। आप इस मुल्क की सरकार के लिए गिनती से ज्यादा कुछ नहीं। भाजपा ने लोकतंत्र को ठोक तंत्र में तब्दील कर ही दिया है। एक तरफ हथकड़ी पहनाकर पुलिस पूर्व सांसद और विधायक को गोलियां मरवा रही है, तो दूसरी तरफ साधारण लोगों को धूप में तपा कर मारा जा रहा है। दोनों ही घटनाएं राजनीति की बर्बरता की कहानी कह रही हैं। सत्ता के खेल में संविधान, कानून, लोकतंत्र और नागरिक को मोहरे में तब्दील कर देने की कहानी। आपको अजीब लग सकता है, लेकिन यह बात सोलह आने सच है। इलाहाबाद से हटकर जरा चलिए चौदह सौ दस किलोमीटर दूर नवी मुंबई। मंच से वातानुकूलित यंत्र की शीतल हवा में देश के गृह मंत्री अमित शाह लोगों को भाषण पिला रहे थे। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे भाषण पिला रहे थे, उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस भाषण पिला रहे थे और नीचे अड़तीस डिग्री तापमान में हजारों लोग प्यास के मारे छटपटा रहे थे। उनका गला सूख रहा था। गर्मी और उमस से लोग कटे हुए पेड़ की तरह गिरते जा रहे थे और भाषण लगातार जारी था। ग्यारह लोग तो छटपटाकर वहीं मर गए और पचास से ज्यादा लोगों को इलाज के लिए ले जाया गया। कोई देखने वाला नहीं था मौत के इस राजनीतिक तमाशे को। आपको हैरानी हो सकती है कि ग्यारह लोगों की मौत हो जाने के बावजूद ग्यारह मिनट के लिए भी भाषणबाजी रोकी नहीं गई। अमित शाह की शान में हजारों तड़पते हुए लोगों का यह क्रूर दृश्य भारतीय टेलीविजन के बर्बर संपादकों ने आपकी नजरों से छुपा लिया है, लेकिन हमें इस पर बात करनी चाहिए। यह पूरा तमाशा रचा गया महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार के नाम पर। यह पुरस्कार सामाजिक कार्यकर्ता दत्तात्रेय नारायण उर्फ अप्पा साहब धर्माधिकारी को दिया जाना था। इसके आयोजन को मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे, उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस और भाजपा गठबंधन ने शक्ति प्रदर्शन में तब्दील कर दिया था।
इसलिए भयानक गर्मी में इसका आयोजन नवी मुंबई के खारघर में एक खुले मैदान में रखा गया। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह खास तौर पर इसके लिए दिल्ली से उड़कर महाराष्ट्र पहुंचे। आयोजकों को पता था कि अप्पा साहब धर्माधिकारी के हजारों समर्थक भी इस कार्यक्रम में हिस्सा लेने पहुंचेंगे। इसके अलावा राज्य सरकार के अधिकारियों, एकनाथ शिंदे की पार्टी और भाजपा के लोगों ने भीड़ जुटाने में दिन रात एक कर दिया था। लेकिन इस कार्यक्रम में आने वाले लोग नहीं जानते थे कि ये कोई पुरस्कार कार्यक्रम नहीं, एक गैस चैम्बर साबित होने जा रहा है, जहां से प्यास से छटपटाते लोगों की लाशों की कतारें निकलेंगी। आपको बता दें कि इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए लोग 14 अप्रैल से ही कोंकण और राज्य के दूसरे हिस्सों से बसों, ट्रकों और नावों से नवी मुंबई लाए जा रहे थे। आसपास के इलाकों से भी इस कार्यक्रम के लिए लोग सुबह से ही पहुंचाए जाने लगे थे, जबकि कार्यक्रम साढ़े ग्यारह बजे शुरू हुआ। तब तक आसमान से अंगारे बरसने लगे थे। दुनिया की सबसे अमीर पार्टी के नेताओं ने अपने लिए ठंडा ठंडा कूल कूल का सारा इंतजाम कर रखा था, लेकिन जनता के लिए तिरपाल तक का बंदोबस्त नहीं। और एक बार आप बैठ गए तो बैठ गए, न पीने का पानी पहुंच रहा था और न ही छाया थी। नतीजा, मंच से अमित शाह और एकनाथ शिंदे का भाषण चल रहा था और नीचे लोग बेहोश होते जा रहे थे। खुद मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के कार्यालय ने 11 लोगों की मौत की पुष्टि की। मरने वालों में 8 महिलाएं शामिल हैं। इन महिलाओं में से भी ज्यादातर बुजुर्ग हैं। अस्पताल में भर्ती कुछ मरीजों के बारे में कहा जा रहा है कि उनकी हालत नाजुक है। 50 से ज्यादा लोगों को लू लगने की वजह से अस्पतालों में भर्ती कराया गया। कार्यक्रम स्थल पर मौजूद राजस्व विभाग के एक अधिकारी ने बताया कि कुल 123 लोगों ने आयोजन के दौरान गर्मी की वजह से तबीयत बिगड़ने की शिकायत की। अब चाहें तो इस पर हैरान हो सकते हैं कि लोग मरते जा रहे थे और अमित शाह बोल रहे थे कि इतनी गर्मी में धैर्यपूर्वक बैठने के लिए हम आपकी सराहना करते हैं। सोचिए, देश के गृह मंत्री को, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री को, उप मुख्यमंत्री को यह हवाई नहीं थी कि आपका भाषण 11 निर्दोष लोगों के खून से सन चुका है। अब बस कीजिए, ऐलान कर दीजिए कि गर्मी बहुत है, सबको घर भेजने का बंदोबस्त किया जाए। वो ऐसा नहीं करते क्योंकि उन्हें खुद गर्मी का एहसास नहीं हो रहा था। उनके बदन को ठंडा रखने के लिए एक से एक मशीनें लगाई गई थीं। इस बेहयाई के बाद मौत का पर्यटन शुरू हुआ। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने एमजीएम अस्पताल का दौरा किया। मृतकों के परिजनों को 5-5 लाख रुपए का मुआवजा देने की घोषणा की। अमित शाह और एकनाथ शिंदे का भाषण सुनते हुए दो घूंट पानी के लिए तड़प तड़प कर मर जाने की कीमत 5 लाख रुपए। क्या दाम लगाया है भाजपा की सरकार ने, कमाल है ना। क्या इसके लिए मर जाने वालों को thank you Modi ji, thank you Amit Shah ji, thank you Shinde ji, thank you Fadnavis ji बोलना चाहिए?
महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने इन मौतों को दुर्भाग्यपूर्ण और कष्टदायक बताकर अपनी छुट्टी कर ली। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा, मेरी भावभीनी श्रद्धांजलि। मुख्यमंत्री ने खुद अस्पताल का दौरा कर जानकारी ली और डॉक्टरों को उचित निर्देश दिए, जैसे एहसान किया हो जान लेकर। मतलब जिन नेताओं ने अपना भाषण सुनाने के चक्कर में 11 लोगों को जिंदा मार डाला, वो श्रद्धांजलि श्रद्धांजलि खेल रहे हैं। क्यों नहीं आयोजकों के खिलाफ सामूहिक हत्या का मुकदमा दर्ज होना चाहिए? एनसीपी ने कहा कि सरकार की लापरवाही की वजह से निर्दोष लोग मारे गए हैं। यह सरकार द्वारा गैर इरादतन हत्या का मामला है, लेकिन सरकार के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराएगा कौन? क्या अदालत इतने बड़े हत्याकांड का खुद संज्ञान लेगी? अंत में मैं महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार प्राप्त करने वाले दत्तात्रेय नारायण उर्फ अप्पा साहब धर्माधिकारी से अनुरोध करता हूं कि आप जनतांत्रिक मूल्यों को बचाने के लिए इस पुरस्कार को वापस कर दीजिए। आपका पुरस्कार 11 लोगों के खून से रंगा हुआ है। क्या करेंगे ऐसा पुरस्कार अपने घर में सजाकर जिसके जश्न में 11 लोग प्यास से तड़प तड़प कर मर गए? इस हत्याकांड के गुनहगारों में आप भी शामिल हैं अप्पा साहब। आप तो अपने आप को समाज सेवी कहते हैं ना। आप सरकार को बोल सकते थे कि इतनी गर्मी में लाखों लोगों को धूप में तड़पता नहीं छोड़ सकते, या तो उनके लिए छाया का उचित बंदोबस्त कीजिए, पानी का बंदोबस्त कीजिए, और नहीं तो कार्यक्रम की जगह बदलिए। लेकिन आपने ऐसा नहीं किया क्योंकि आप सत्ता के खेल में डूबने का मजा ले रहे थे। इस अपराध बोध को कम करने का एक ही तरीका है अप्पा साहब, महाराष्ट्र की जनता के सम्मान में खून से रंगा ये पुरस्कार वापस कर दीजिए, वरना आपकी ट्रॉफी पर लिखा भले महाराष्ट्र भूषण हो, लेकिन इसे इतिहास जन हत्या भूषण के तौर पर ही दर्ज करेगा। फैसला आपका है, आप क्या चुनते हैं। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कीजिए। हमारा ट्विटर हैंडल है Article19_India और मेरा ट्विटर हैंडल है नवीन जर्नलिस्ट। आप मुझे भी फॉलो कर सकते हैं। नमस्कार।